कौन कहता है कि सपने सच नहीं होते? सपने सच होते हैं, जरूरत है सपनों को देखने की। और जब हम सपनों की बात करते हैं तो उसे हम कहते हैं इमेजिनेशन। जब हम इमेजिनेशन करते हैं, किसी चीज की कल्पना करते हैं और हम जब उसके ऊपर में प्रयास करते हैं, तब वो सपना या वो इमेजिनेशन को हम साकार कर सकते हैं। आज जो शख्सियत हमारे स्टूडियो में मौजूद है, मैं उनका स्वागत करना चाहूंगा और सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा, मैं हूं रत्नाकर, आपका इस खास मुलाकात में स्वागत करता हूं। मैं स्वागत करता हूं मिलिंद मेश्राम जी का, जो कि हमारे इमेजिनेशन इंफ्रा एंड रिसोर्ट्स के सर्वे सर्वा है, डायरेक्टर हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका आज हमारे स्टूडियो में।
नमस्कार।
मिलिंद जी, जैसे कि मैं बता रहा था, इमेजिनेशन, सपने देखना और उसको साकार करना, तो हम चाहेंगे, हमारे दर्शक भी चाहेंगे कि इस सपने साकार करने की जो आपकी जर्नी है उसके बारे में थोड़ा सा आप हमारे दर्शकों को बताएं।
और सर कैसा है, हमारा जो इमेजिनेशन ग्रुप है इसकी स्थापना 2008 में शुरू हुई थी और तब से हम लोग डायल एंड एक्सचेंज के साथ में एफिलेटेड होकर हम लोग हॉलीडे मेंबरशिप में डील करते हैं।
जी।
पहले तो हम लोग सिर्फ हॉलीडे मेंबरशिप में डील करते थे, बट 10-15 साल इस इंडस्ट्री में काम करते करते इमेजिनेशन अभी खुद के ओन रिसोर्ट भी डेवलप करना शुरू कर दी।
ग्रेट।
अभी हमारा इमेजिनेशन का जंगल होम पेंच सिल्लारी में रिसोर्ट का काम चल रहा है। फिर उसके बाद में हमारा ताड़ोबा, नागजीरा, चिखलदरा, कान्हा, बांधवगढ़, ऐसे लाइन अप करके हमारे पूरे प्रोजेक्ट है। और एक अपकमिंग प्रोजेक्ट हमारा मिहान के भीतर है जो 300 कमरे का होटल और क्लब का प्रोजेक्ट है।
जी।
और इसी के सिलसिले में हम लोग शाहपुर मुंबई में भी एक इक्यावन एकड़ का बड़ा रिजॉर्ट बना रहे हैं।
अ, सर, आप ये जो, अ, आपने एक बाकी सब जगह की तो ठीक है, लेकिन आपने जैसे मुंबई की आपने बात की, आप हमारी चर्चा के दौरान भी आपने बताया कि एक बहुत ही प्यारा सा लोकेशन है जिसे हम रनवे जाम्बुलकर जो कहते हैं, तो इस रिसोर्ट, इस लोकेशन को चूज करने के पीछे की क्या मंशा आपकी रही होगी, आपके टीम की रही होगी, हम समझना चाहेंगे।
जी। सर बेसिकली कैसा है ना, ये जो रानवीर जांभूळवाड है ये तीन शहरों के सेंटर में आता है, मुंबई, नासिक और पुणे।
जी। जी। जी।
अगर यहाँ से अगर हम हमारे लोकेशन से अगर हम मुंबई की बात करें तो मुंबई 100 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है, पुणे 134 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है और नासिक लगभग 107 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है।
जी। जी। ओके।
तो हम लोग वहाँ पर अगर रिसोर्ट अगर बनाते हैं तो वहाँ पर तीनों शहरों के लोगों के लिए वो एक्सेसिबल है, इजीली वहाँ पर पहुँच सकते हैं। और ये तीनों शहरों की जो पॉपुलेशन है ये बहुत ज़्यादा है।
हम्म, हम्म।
मतलब अगर हम लोग नासिक, पुणे और मुंबई की अगर बात करें तो लगभग 6-7 करोड़ के आसपास पॉपुलेशन इन तीन शहरों की है, इसलिए हम लोगों ने उस लोकेशन को चुना है।
हम्म, हम्म। मतलब एक प्रॉपर स्टडी करने के बाद में based on location, based on the population जो तीनों शहरों की है, इसका विचार विमर्श करने के बाद प्रॉपर प्लानिंग के साथ में आपने इस लोकेशन को चूज किया।
यस। हाँ। हाँ। यस। और इसी के साथ में सर विशेष बात यह है इस लोकेशन की, ये समृद्धि एक्सप्रेस हाईवे से भी कनेक्ट है।
जी। अच्छा।
समृद्धि एक्सप्रेस हाईवे मात्र 25 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। अगर समृद्धि एक्सप्रेस हाईवे से कनेक्ट होने की वजह से क्या होगा कि पूरा महाराष्ट्र इससे कनेक्ट हो जाता है और महाराष्ट्र के साथ साथ में अगर हम लोग इधर nagpur और विदर्भ की बात करें तो पूरा मध्य भारत भी इस प्रोजेक्ट से कनेक्ट होता है।
मतलब एक्सेसिबिलिटी का कोई इश्यू ही इस साइट को लेकर नहीं है।
यस, एग्जैक्टली, हाँ हाँ
अ, जब हम कोई प्रोजेक्ट की बात करते हैं या बिजनेस की बात करते हैं या प्रॉपर्टी डेवलपमेंट की बात करते हैं, और वो जब लोगों के लिए करते हैं तो बिजनेस जो होता है उसका सेंटर पॉइंट होता है। तो हम उस प्रोजेक्ट की वायबिलिटी की बात करते हैं सर, तो आपको इसमें क्या वायबिलिटी दिखती है और आप कैसे इसको, इसका प्रोजेक्शन आने वाले समय के लिए कैसा करेंगे?
हाँ सर, बेसिकली क्या है ना, सबसे पहले हम कोई लेआउट या प्रोजेक्ट प्लॉटिंग कंपनी नहीं है कि हमने प्लॉट बेच के इसको छोड़ दिया।
जी।
हम लोग वहां पर इक्यावन एकड़ में रिजॉर्ट बना रहे। अब वो इक्यावन एकड़ के रिजॉर्ट में, इक्यावन एकड़ के रिजॉर्ट में हमारा इकतीस एकड़ में प्लॉटिंग है और 20 एकड़ में हम लोग प्योरली अमेनिटीज डेवलप कर रहे हैं, जिसमें स्विमिंग पूल, रेस्टोरेंट, गार्डन, मचान्स, मसाज सेंटर इत्यादि ये सारी सेवाएं वहां पे रहेगी।
हम्म, हम्म।
अब ये सारी सेवाएं यहाँ पे बनने के बाद में वहां पर जो है पूना मुंबई से लेकर नासिक से लेकर जो लोग हैं वहां पर डेस्टिनेशन वेडिंग से लेकर वीकेंड हॉलीडेज के लिए वहां पर आना चाहेंगे।
नासिक
अब ये जो लोग वीकेंड हॉलीडेज में अगर आना चाहते हैं तो उनके लिए वो सबसे नजदीक है, क्योंकि वो आज पूना मुंबई के लोग लोनावाड़ा महाबलेश्वर जाते हैं वीकेंड हॉलीडे के लिए, तो उनके पास में सबसे नजदीक है।
एक, अ, जैसा आप ब-, बता रहे हैं तो एक अलग ही डेस्टिनेशन और उनके नजदीक ही उनको मिल रहा है जिसका वो, अ, मतलब ज-, वीकेंड की हम बात करें।
हाँ,
और आजकल जो आपने ब-, इंपॉर्टेंट बात कही, day-, destination wedding, destination wedding के लिए लोग आजकल एक ऐसा डेस्टिनेशन ढूंढते हैं और अपने नजदीक की ढूंढते हैं, क्योंकि उन्हें अपने पूरा जो है, अ, जो अपने रिश्तेदार कहो या सारी सुविधाएं कहीं दूर लेकर जाना संभव नहीं है, तो सारी एमिनिटीज आप वहां पर, वहां पर आप उनको दे रहे हैं।
एग्जैक्टली, बिल्कुल सर। इसी के संदर्भ में आपको थोड़ा और एक एडिशनल फोकस डालना चाहूंगा कि आज पुणे मुंबई में एक ऐसा ना सर जगह बिल्कुल भी नहीं है।
जी। जी, जी।
आज वहां पर अगर किसी के यहाँ पे शादी होती है तो उसको डेस्टिनेशन वेडिंग के अलावा कोई चॉइस नहीं है।
बिल्कुल नहीं है,
और ये डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए अगर मुंबई के लोग कसारा इगतपुरी में जाते हैं, अगर आपका हजार लोगों का भी प्रोग्राम है तो वहां पर पर पर्सन का जो कॉस्ट होता है वो लगभग तीन हजार रुपए से चार हजार रुपए पर पर्सन होता है, जिसमें एक दिन का उसका accommodation, breakfast, lunch, dinner include होता है।
बिल्कुल सही है, बराबर।
अगर आप हजार लोगों का प्रोग्राम करते हो तो सर वहां पर आपका चालीस लाख रुपए जाएगा। ठीक है, अगर वही प्रोजेक्ट, वही इवेंट अगर हमारे रिजॉर्ट में, इमेजिनेशन मैजिक रिजॉर्ट में होता है तो हम मानते हैं कि सर एक हजार रुपए में एक व्यक्ति का ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर होता है। और सर एक कॉटेज में अगर तीन लोग अकोमोडेट करें तो प-, पर पर्सन का अगर एक तीन हजार रुपए भी हमारे पर कॉटेज का टेरिफ है तो पर पर्सन का उसका टेरिफ पड़ेगा सर एक हजार रुपया।
हम्म, हम्म। जी,
मतलब हजार लोगों के प्रोग्राम के लिए जहां पर दूसरे रिसोर्ट में तीस से चालीस लाख रुपए का बजट जा रहा है, वही हमारे रिसोर्ट में मात्र पंद्रह से अठारह लाख रुपए में वही कॉस्टिंग में आपका प्रोग्राम होगा।
सही बात है।
तो ये जो मुंबई पुणे के जो मिडिल क्लास लोग हैं, इनके लिए सर हमारा रिसोर्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, इसीलिए हम लोग इस प्रोजेक्ट को डेवलप कर रहे हैं।
कम जी, जी, मतलब मैं ये समझना चाहूंगा कि कम से कम बजट में आप एक अपना जो कार्यक्रम है डेस्टिनेशन वेडिंग का या इस तरह के कोई भी कार्यक्रम हो, कम बजट में भी आप बड़े पैमाने पर ऐसे डेस्टिनेशन पे कर सकते हैं। और यही बात सर मैं शुरुआत जो मैंने की थी वो यही की थी कि आपने एक इमेजिनेशन किया कि आपने देखा होगा कहीं ना कहीं आपको आपने ऑब्जर्व किया होगा कि कहीं ना कहीं लोगों को खर्चे बहुत आते हैं, इन्वेस्ट बहुत होता है, लेकिन वो जो चाहते हैं वो होता नहीं है।
जी।
लेकिन आप उनको वो सब कुछ देना चाहते हैं, पैसे के बदले में उनको पूरा सेटिस्फेक्शन, सेटिस्फेक्शन की जगह मैं कहूंगा कि आप उनको पूरा हैप्पीनेस देना चाहते हैं।
एग्जैक्टली सर।
मैं आपको एक बात और पूछना चाहूंगा, इतने बड़े पैमाने पर इक्यावन एकड़ का सर आपका ये प्रोजेक्ट है, जहां पर आपने कहा है कि तीन सौ सत्तावन कॉटेजेस और सारी एमिनिटीज आप उनको देना चाहते हैं, तो ये सब एक मेरे मन का सवाल है कि इसको ये बात करने में भी आसान नहीं लगता और इसको मूर्त रूप देना भी आसान नहीं है, तो ये कैसे आप प्लान कर रहे हो, कैसे इसको इंप्लीमेंट करेंगे?
हाँ। जी। सर कैसा ना, ये जो पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है ना, इसका हम लोगों ने चार से पांच साल का टाइमिंग रखा है।
जी।
पहले साल भरे में हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास में जो थ्री फिफ्टी सेवन जो प्लॉट है उसका सेलिंग होगा और साथ साथ में हमारी जो बीस एकड़ की जो अलग से जो जमीन है जिसमें अम्यूनिटीज डेवलप होने वाले उसका भी काम स्टार्ट होगा।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मतलब साल डेढ़ साल में हमारा बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा होगा, उसके बाद में कॉटेजेस डेवलपमेंट शुरू हो जाएंगे और कॉटेजेस डेवलपमेंट के साथ साथ में अगले दो साल में जैसे तालाब वगैरह बनाना, उसको जो, क्योंकि आज अगर हम लोग पेड़ लगाए तो एक दिन में उसका जो ग्रीनरी और सब कुछ डेवलप नहीं होता, they will take little time, तो उनको दो से तीन साल लगता है। तो दो से चार साल के भीतर भीतर हमारा पूरा का पूरा प्रोजेक्ट खड़ा हो जाएगा।
ओके सर, एक चीज और है कि ये प्रोजेक्ट जो है, ये कंपनी जो बना रही है, कई बार ऐसा होता है कि आमतौर पर प्रोजेक्ट बनते हैं, रिसोर्ट बनते हैं, प्लॉट खरीदे बेचे जाते हैं, तो क्या ये इसका इतना ही सीमित व्यवहार है या इसके आगे आप कुछ इसको आगे देखते हैं?
जी, आपका सवाल मैं आपको समझ सकता हूँ। बेसिकली क्या है ना sir, imagination holiday membership industry से जुड़ी हुई है और आज अगर हम लोग हॉलीडे इंडस्ट्री की बात करें तो सबसे ज्यादा टाइम शेयर इंडस्ट्री में जो भी सेल्स होता है वो सेल्स पुणे, मुंबई और नासिक में होता है।
जी।
वो सेल्स सर हमारे मध्य भारत में नहीं होता।
सही बात है। हम्म।
और हमें अगर वहां पर अगर इमेजिनेशन वहां पर अगर इक्यावन एकड़ का प्रोजेक्ट बनाएगी बनाएगी तो उसका गुडविल, उसका बेनिफिट इमेजिनेशन को हॉलीडे मेंबरशिप के सेलिंग पे होगा।
हम्म, हम्म।
और हमको ऐसा रियल एस्टेट कंपनी की हमें प्लॉट बेचकर स्टोरी खत्म करनी है।
बिल्कुल सही है। यानी आप एक ये सवाल मैंने इसलिए भी पूछा था क्योंकि अगर आप nagpur जैसी अगर बात करेंगे तो यहाँ पर भी कई सारे रिसोर्ट्स बनते हैं, लेकिन वहाँ पे वही होता है कि भैया आप प्लॉट खरीदो, फिर आपको उसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप उसको बिजनेस में ये करो, या कहानी वही खत्म हो जाती है, उसमें बहुत सारे बेनिफिट्स नहीं होते हैं।
हाँ। जी।
तो ये आपके द्वारा मैं ये जो समझ रहा हूँ वो ये ऐसा है कि आप सिर्फ एक प्लॉट ना देते हुए आप पूरा डेवलपमेंट के साथ में ऐसी ऐसी अमेनिटी और ऐसी प्रॉपर्टी आप लोगों को दे रहे हैं कि जो अपने लॉन्ग टर्म बेसिस पे उसका यूटिलाइजेशन कर सके।
हंड्रेड परसेंट सर, अगर हमें अगर प्लॉट बेचना होता तो हम इकतीस एकड़ के जमीन में बीस एकड़ एक्स्ट्रा जमीन खरीद कर वहां पे अम्यूनिटीज डेवलप नहीं करते, क्योंकि कोई भी बिल्डर डेवलपर ऐसा नहीं करता।
जी।
क्योंकि इकतीस एकड़ में प्लॉटिंग कर रहा तो वो क्या करता है, वो जो पीयू ओपन स्पेस होता है उसी को डेवलप करके छोड़ देता है। बट हमने क्या किया, पीयू ओपन स्पेस के अलावा, तो पीयू ओपन स्पेस तो है ही हमारे थर्टी वन एकड़ में, बट इसके अलावा हम लोग बीस एकड़ में एक्स्ट्रा जमीन परचेस करके वहां पे अम्यूनिटीज डेवलप कर रहे हैं।
जी, जी, जी।
तो उसी से हमारा इंटेंशन क्लियर हो जाता है कि हम कर क्या रहे हैं।
सम एक अहम सवाल जो आता है जब भी प्रॉपर्टी की हम बात करते हैं या कोई जगह पे हम मैं सोचता हूँ कि मैं इन्वेस्ट करूँ या मुझे इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है या मुझे ये चीज़ पे जाना है, तो इसकी कॉस्ट रखते हैं हम, एक कॉस्ट डिसाइड करते हैं आप लोग, तो ये कॉस्ट कम है, ज़्यादा है या एक सवाल आता है यार ये महँगा पड़ रहा है यार, तो आप इसको कैसे जस्टिफाई करेंगे?
जी। बराबर। सर देखिए छह सौ उनपचास रुपया स्क्वायर फुट हमारा रेगुलर कॉस्ट है और हमने प्री लॉन्चिंग में इसकी कॉस्ट पाँच सौ पचास रुपया पर स्क्वायर फुट रखी है।
जी। जी।
अब ये जो छह सौ उनपचास रुपये पर स्क्वायर फुट की हम बात करें, आज वहाँ पर जो जहाँ पर हमारा लोकेशन है जाम्बुड़वाड़ रानवीर में, आज के डेट में वहाँ पर जो लोग प्लॉटिंग के बिज़नेस में है, उनका प्लॉटिंग का रेट चार सौ साढ़े पाँच सौ रुपए के आसपास without development was plain plots ठीक है, अब वो 400-500 रुपए पर स्क्वायर फुट में उनका रेट है, जबकि उनके पास में उन्होंने सिर्फ़ अमेनिटीज डेवलप नहीं की।
जी। Without development. हम्म हम्म हम्म
वो क्या करते हैं सर पीयू ओपन स्पेस को ही डेवलपमेंट करते हैं।
ठीक। हम्म।
हमने तो उनकी तुलना में 31 एकड़ के अलावा 20 एकड़ एक्स्ट्रा किए, मतलब हमने डबल लैंड उसमें यूटिलाइजेशन किया है। मतलब हमारा अगर हम लोग उसकी अगर 20 एकड़ की अगर स्क्वायर फुट में अगर डालते पीयू ओपन स्पेस के रेशियो में, तो काउंट करते कि हमारी प्राइस तो 800-900 रुपए होनी चाहिए, बट हमने 800-900 रुपए नहीं रखी, हमने छह सौ उनपचास रुपए रखी और उसमें भी प्री लॉन्चिंग में हम लोग सिर्फ़ पाँच सौ पचास रुपए पर स्क्वायर फुट.
सही बात है। मतलब जो अर्ली बर्ड्स है उनको आप और ज़्यादा एडिशनल पैसे का बेनिफिट्स हो सकता है।
Yes exactly
अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कम पैसे में एक अच्छी प्रॉपर्टी के आप मालिक बन सकते हैं।
बन सकते।
एक फ्यूचरिस्टिक हमारा प्लानिंग होता है, एक हम फ्यूचर देखते हैं और आप तो खुद इमेजिनेशन के सर्वे सर्वा है और आप जो भी करते हैं उसको पहले जो मैंने आपको समझा है तो आप बहुत सोच समझ के एक एक अच्छा जो है प्लानिंग करके जो अपने सपनों को साकार करने की आप बात करते हैं, उसके पीछे प्रयास रहते हैं रखते हैं।
यस सर।
तो इस प्रॉपर्टी का जो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट एस्पिरेशन है उसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि आगे आने वाले समय में आप और आपके जो ग्राहक है वो कहाँ रहेंगे, मतलब किस वातावरण में रहेंगे, उनको क्या-क्या मिलेगा?
सर देखिए, अगर हम फ्यूचर प्रॉस्पेक्टस की अगर बात करें तो आज के डेट में ठाणे और मुंबई की अगर हम लोग बात करें तो ठाणे और मुंबई की जो ग्रोथ है उतनी ग्रोथ सब पूरे भारत में कहीं पर भी नहीं है।
जी।
आज ठाणे मुंबई एक ऐसा शहर है कि जहाँ पर हर दो साल पाँच साल के भीतर एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाया जा रहा है।
जी।
अब ठाणे और मुंबई का कुछ हिस्सा निकाल कर हमने नई मुंबई बनाया, फिर और कुछ हिस्सा निकाल कर और एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाया है। तो ऐसे नए डिस्ट्रिक्ट नए डेवलपमेंट वहाँ पर होते रहते हैं और इतना रैपिडली चेंजेस होता है कि जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते। आज वहाँ पर अगर हम बात करें मुंबई में, मुंबई में कोई भी प्रॉपर्टी की कीमत पाँच से दस साल में कम से कम फाइव टाइम्स का ग्रोथ होता है, फाइव टाइम्स का।
बिल्कुल सही कहा। रियली?
और हम सब सर ज़मीन की बात करें, हम किसी फ्लैट्स की नहीं बात करें, फ्लैट पाँच गुना नहीं बढ़े, क्योंकि वो ऐसा शहर है कि जहाँ पर डिमांड बहुत ज्यादा और उस रेशियो में सप्लाई नहीं है, और जहाँ पर उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाती है, जैसे लोगों की अलग अलग जरूरत है, अगर ऐसी यूटिलिटी वाले।
जी, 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 जी।
और ये प्रॉपर्टी की ग्रोथ इसलिए भी होगी क्योंकि ये आपकी कोई डेड प्रॉपर्टी नहीं है, क्योंकि इस प्रॉपर्टी से कस्टमर को दो लाख रुपए का सालाना इनकम भी आ रहा है।
जी। यूटिलाइजेशन हो रहा है, रोटेशन भी हो रहा है।
यस हंड्रेड परसेंट क्योंकि आप रिसोर्ट के भीतर प्रॉपर्टी परचेस कर रहे हो और हमने कस्टमर के साथ में शेयरिंग बेसिस में इनकम शेयर की कि हमारे रिसोर्ट में जो भी प्रोग्राम होगा इसमें कंपनी अपने खुद के ओन कॉटेजेस नहीं डेवलप कर रही।
ओके। जी।
जो हमारे प्लॉट परचेसर है उनको वो जो कॉटेजेस बांधेंगे हमारे पास में जो भी बिजनेस आएगा उनके साथ में शेयरिंग बेस पे शेयर किया जाए किया जाएगा।
मतलब आप अपना जो है वो सब एक प्रकार से उस प्रॉपर्टी के मालिक ही हो गए।
मालिक ही हो गए। और इसमें मान के चलिए कि फॉर एग्जांपल साल भर में अगर हमारे यहाँ पे डेढ़ सौ अगर इवेंट्स होते हैं, चाहे कारपोरेट्स के हो चाहे डेस्टिनेशन वेडिंग की हो, तो सर आपका डेढ़ सौ दिन अगर यूनिट अगर बुक रहता है, कमरा बुक रहता है और उसका अगर तीन हजार भी टेरिफ है तो सर लगभग साढ़े चार पांच लाख का रेवेन्यू होता है।
हम्म हम्म। हम्म।
वो पांच लाख का फिफ्टी परसेंट कंपनी का रहेगा और फिफ्टी परसेंट कस्टमर का रहेगा जिन्होंने इस रिसोर्ट में प्रॉपर्टी परचेज.
अगर उस हिसाब से मैं देखूं तो आपको तो ये प्रॉपर्टी फ्री में मिल रही है।
Hundred and one percent sir. पांच सौ पचास रुपए स्क्वायर फुट में सर आज जाकर nagpur जैसे छोटे शहरों में अच्छी प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी आपको।
सही सही बात है।
आप तो मुंबई ठाणा में प्रॉपर्टी परचेस कर रहे
अब आपने nagpur की बात कही सर, है ना?
हैं। जी
तो आप मुझे ये बताइए, आपने ये प्रॉपर्टी को बेस्ड किया है ठाणे, ठाणे, नासिक, पुणे और मुंबई के बीच में, तो मैं एज अ नागपुरकर मैंने क्यों लेनी चाहिए प्रॉपर्टी?
हाँ।
मेरा एक ऐसा ही साधारण सा सवाल है कि मैंने इस जगह पे क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए?
बिल्कुल। सर, सबसे पहले अगर हम इस सवाल को अगर देखते हैं तो सर मुंबई हमारे देश की एक फाइनेंशियल कैपिटल है और मुंबई के भीतर में प्रॉपर्टी होना अपने लिए हर व्यक्ति के लिए एक प्राइड की, एक गर्व की बात होती है।
जी। नो डाउट।
आज अगर हम इमेजिनेशन बोल रहे हैं कि हम मुंबई मुंबई ठाणे में हमारा इक्यावन एकड़ का रिसोर्ट बना है, तो ये हमारे लिए सर प्राइड की बात है। तो ऐसा प्राइड भारत का हर भारतीय, हर इंसान, हर एवरी इंडियंस ऐसा सोचता है। ये पहली चीज। और दूसरी चीज सर, वहां पर कैसा ना nagpur जैसे या बाकी अन्य शहरों के लोग प्रॉपर्टी लेने से इसलिए डरते कि भाई अगर हमने वहां पे प्रॉपर्टी ली और वहां पे देखभाल कौन करेगा, हमारा तो जॉब और इनकम सब कुछ nagpur में सेटल है या दूसरे शहरों में सेटल है।
जी। हम्म हम्म।
तो ये सर इसके लिए घबराने का कोई कारण नहीं, क्योंकि आपकी जो प्रॉपर्टी वो रिजॉर्ट के भीतर है, मतलब आपको उसकी मेंटेनेंस और कोई आपके प्रॉपर्टी में कोई पोजीशन करेगा इसकी कोई संभावना नहीं है।
आप ही सारी जिम्मेदारियां उसके ले रहे हैं।
यस, सारी जिम्मेदारी इमेजिनेशन ले रही है। और दूसरी चीज है सर कि यहाँ पर प्रॉपर्टी लेने के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है हमारे सारे कस्टमरों का, आज के डेट में हम सब प्राइवेट लोग हैं, क्योंकि जो लोग आज गवर्नमेंट सर्वेंट भी है तो 2005 के बाद में गवर्नमेंट ने पेंशन बंद कर दी, तो हम सब लोगों के लिए, हम सब ओल्ड एज होने वाले और हम सबको ओल्ड एज की इनकम की रिक्वायरमेंट है।
जी। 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 बिल्कुल सही।
तो उसके लिए हमारी जो प्रॉपर्टी ये साल का साढ़े पांच लाख पांच सौ पचास रुपए स्क्वायर फुट से भी अगर हम प्रॉपर्टी की बात करें तो पंद्रह सौ स्क्वायर फुट का प्लॉट सात लाख आठ लाख रुपए की प्रॉपर्टी हो रही और ये आठ लाख दस लाख रुपए की प्रॉपर्टी आपको साल के दो लाख रुपए का इनकम दे दी। तो सर ये दो लाख रुपए का इनकम हर आदमी के लिए मायने करता है और हर आदमी ने इसके लिए ये प्रॉपर्टी परचेस करनी चाहिए इस रिसोर्ट में, ऐसा मैं कहूंगा।
मिलिंद जी, आपसे बात करते वक्त तो मैं आपको बिल्कुल प्रामाणिकता से बताना चाहूंगा कि जब मैं बात शुरुआत की थी तो मैं ये समझ रहा था कि हम एक इमेजिनेशन इंफ्रा और रिसोर्ट की बात करें, लेकिन अब बात खत्म होते होते मैं इस बात को भी समझ समझ गया हूँ कि आपका जो विजन है वो एकदम लाउड एंड क्लियर है कि आप लोगों को डेस्टिनेशन तो देना ही चाहते हैं, लोगों के सपनों को साकार तो करना ही चाहते हैं, आप उन्हें घुमाना फिराना भी चाहते हैं, नेचर के नजदीक भी लेके जाना चाहते हैं, लेकिन आप उनकी केयर भी बहुत करते हैं। जैसा अभी आपने कहा कि रिटायरमेंट के बाद एक इन्वेस्टमेंट हो, प्रॉपर हो, उसके लिए भी आप उनको गए, मतलब आपने कितना कुछ सोच के रखा हुआ है। ये जो इंडस्ट्री है, इस इंडस्ट्री को आगे जाकर एक आप लीड कर रहे हैं, एक अच्छी टीम को लीड कर रहे हैं, एक इंफ्रा और रिसोर्ट कंपनी को आप चला रहे हैं। आप लोगों को इस डेस्टिनी या इस फील्ड में आने की और आगे जाने के लिए किस तरह का सवाल सलाह आप देंगे?
सर इस इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा स्कोप है। अगर हम लोग टूरिज्म इंडस्ट्री की बात करें तो हमारे टोटल जीडीपी में लगभग लगभग 0.67 0.7 परसेंट तक का हमारा कंट्रीब्यूशन, मतलब लगभग एक परसेंट से आसपास, मतलब टोटल जीडीपी का।
जी।
तो क्योंकि कैसा कि इसमें हमारे यहाँ पर क्योंकि जब टूरिज्म इंडस्ट्री ग्रो करती है तो सारी इंडस्ट्री अपने आप ग्रो करती है, क्योंकि जब एक व्यक्ति एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रैवल करता है तो उसको हजारों चीजों की रिक्वायरमेंट होती है।
जी।
उसको कोई बस से कहीं पर भी अगर आदमी nagpur से मुंबई जाएगा या तो बस से जाएगा, ट्रेन से जाएगा या फ्लाइट से जाएगा, मतलब अल्टीमेटली आपने उनके लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर दिया। अब ये पूरे जर्नी में आप जो भी लोकल फूड खाएंगे, चाय नाश्ता करेंगे, पानी की बोतल पियेंगे, वो एक उनके लिए एक आपका कंजम्पशन बढ़ जाता है।
जी।
फिर उसके बाद में आप अगर किसी भी शहर में जाते हो तो वहां पर आप घूमेंगे फिरेंगे तो वहाँ की जो लोकल टैक्सी ड्राइवर्स है, गाइड्स है, इन सब के लिए एम्प्लॉयमेंट होगा, वहाँ के रेस्टोरेंट वालों के लिए। मतलब एक व्यक्ति, एक फैमिली जब घूमने जाती है तो लगभग वो 10 से 15 लोगों को, लोग, 15 लोगों की इनकम को बढ़ाने का काम किया जाता है। तो हम चाहते हैं कि सर भारत में अगर 1 करोड़ लोग हर साल घूमने जाएंगे तो कम से कम सर 10 करोड़ लोगों की इनकम बढ़ेगी और उनकी फैमिली भी दुआएं देगी।
बिल्कुल सही बात कही आपने सर। 1 करोड़ फैमिली का मैं तो समझता हूँ कि भारतवर्ष में जितनी भी फैमिली है, हर किसी का सपना होता है कि साल में कम से कम एक बार तो भी हम पूरे परिवार को लेकर कहीं ना कहीं जाएं, थोड़ा सा समय परिवार के साथ में बिताएं, घर से थोड़ा सा दूर बिताएं, लेकिन माहौल वहां घर जैसा हो, सुविधाएं वहां घर जैसी हो और एक अच्छा वातावरण मिले और आप उसके लिए उनकी सहायता करते हैं। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं सर, बहुत अच्छी जानकारी आपने हमें यहाँ पर दी। मैं हमारे दर्शकों को बताना चाहूंगा कि मिलिंद मेश्राम जी जो इस वक्त हमारे सामने बैठे हैं वो एक अलग किरदार में भी वास करते हैं। फिलहाल हम उसकी बात नहीं करेंगे, लेकिन जब अगली बार उनसे मिलेंगे तो उनके दूसरे पहलू के ऊपर में भी हम जरूर चर्चा करेंगे। फिलहाल इस बातचीत को हम यही विराम देते हैं। सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर नमस्कार।